आज के वीडियो में दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हमारे सामने खड़ा है 2024 मॉडल Yamaha FZS version 4 और इस कलर को देख के आप सभी जान रहे हैं कि ये इस बाइक का न्यू कलर है, आइस ब्लू वर्मिलियन कलर। और इस कलर में ये बाइक आपको कैसा लग रहा है आप कमेंट सेक्शन में दोस्तों कमेंट कर कर जरूर बताएं। तो आज के वीडियो में दोस्तों आप सभी जानने वाले हो, अगर आप Yamaha FZS bike लेना चाहते हैं तो इस बाइक में आपको कितने वेरिएंट मिलते हैं, उनका हमारे Jamshedpur का On Road Price क्या है, साथ ही बाइक में आपको कौन कौन से कलर ऑप्शन मिल जाते हैं, बाइक के फीचर्स के बारे में जानोगे। और अगर आप इस बाइक को Finance में लेने का मन बना रहे हैं तो आपको इस बाइक को लेने के लिए कितना मिनिमम Down Payment करना होगा, हर महीने EMI कितना पे करना होगा, इन सभी चीज़ों के बारे में दोस्तों आज के वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। तो चलिए यहाँ से वीडियो की शुरुआत करते हैं। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Gear Update में। और आज के वीडियो के लिए मैं आया हूँ Yamaha blue sky showroom में, BHALOTIA MOTOR शोरूम का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। तो आप अगर दोस्तों Yamaha FZ bike लेना चाहते हैं तो इस बाइक में सबसे पहला वेरिएंट आपको मिलता है FZ FI और इस बाइक का हमारे Jamshedpur का On Road Price है one lakh forty three thousand seventy two rupees. इसके बाद दोस्तों आपको दूसरा वेरिएंट मिलता है Yamaha FZS version 3 जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं और इस बाइक का हमारे Jamshedpur का On Road Price है one lakh fifty four thousand ninety nine rupees. और अभी दोस्तों इस शोरूम में Yamaha FZS version 4 का स्टैंडर्ड वेरिएंट नहीं है। आपको बताना चाहूँगा कि स्टैंडर्ड वेरिएंट का हमारे Jamshedpur का On Road Price है one lakh fifty seven thousand two hundred eighteen rupees. और आप अगर FZS version 4 इस डीलक्स वेरिएंट को लेना चाहते हैं तो इस बाइक का हमारे Jamshedpur का On Road Price है one lakh fifty seven thousand seven hundred seventy five rupees. और बाइक के कलर ऑप्शन की बात करें तो बताना चाहूँगा कि Yamaha FZS version 4 में आपको काफ़ी सारे कलर ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला कलर आप देख ही रहे हैं आपके स्क्रीन पर, ये न्यू कलर है आइस ब्लू वर्मिलियन कलर। इसी के साथ इसमें आपको एक साइबर ग्रीन कलर मिलता है, रेसिंग ब्लू कलर मिलता है, मेटालिक ग्रे कलर मिलता है, रेड कलर मिलता है और एक मैट ब्लैक कलर मिलता है। और आप अगर दोस्तों Yamaha FZS version 4 इस बाइक को Finance में लेना चाहते हैं तो हमारे Jamshedpur के HDFC bank से इस बाइक को आप सिर्फ 29,999 के Down Payment पे Finance करा सकते हैं। अगर आप इसे 24 मंथ EMI पे लेते हैं तो आपको हर मंथ पे करना होगा six thousand six hundred eighty six rupees. Thirty six month EMI पे लेने के लिए आपको हर मंथ पे करना होगा four thousand eight hundred seventy two rupees और 48 मंथ EMI पे लेने के लिए आपको हर मंथ पे करना होगा three thousand nine hundred eighty two rupees. और अब हम दोस्तों Yamaha FZS version 4 इस बाइक के मिलने वाले इसके सभी फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले बाइक के रियर व्यू मिरर की तरफ चलिए तो आप देख रहे हैं इस बाइक का जो रियर व्यू मिरर है आपको ब्लैक फिनिश में मिल रहा है, जो काफ़ी शार्प सा है। साथ ही बाइक के हेडलैम्प की तरफ आते हैं तो आप देख रहे हैं इस बाइक का हेडलैम्प आपको काफ़ी शार्प लुक के साथ मिल रहा है, जिसमें आप देख रहे हैं आपको फुली एलईडी हेडलैम्प मिल रहा है इसके लो बीम और हाई बीम में। साथ ही इसके साइड में आप देख रहे हैं एलईडी पोजीशन लाइट लगा हुआ है। अगर मैं की को ऑन करता हूँ तो आप देखिए ऑन करने के बाद ये आपको कुछ इस तरह का नज़र आएगा। हेडलैम्प के ठीक ऊपर आप देख रहे हैं यहाँ पर Yamaha का लोगो लगा है, इसके ठीक ऊपर यहाँ पर नंबर प्लेट लगेगा। और आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको कोई भी बड़े से साइज़ का आपको मीटर वाइजर लगा हुआ नहीं मिलता है। साथ ही इसके टर्न सिग्नल इंडिकेटर पे ध्यान देंगे तो आप देखेंगे काफ़ी स्लिक्स है जिसमें आपको एलईडी मिल रहा है और ये दोस्तों बिल्कुल भी फ्लेक्सिबल नहीं है। मैं आपको एक बार ऑन करके दिखाता हूँ। तो आप देख रहे हैं ऑन होने के बाद ये आपको कुछ इस तरह का नजर आएगा। और आप सभी जानते हैं कि इस बाइक में अभी तक हज़ार्ड स्विच नहीं दिया गया है। अब मैं इसे बंद कर देता हूँ और सस्पेंशन की तरफ आएँ तो आप देखेंगे इस बाइक में फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फॉर्क मिल रहा है और फॉर्क के ऊपर आप देख रहे हैं काफ़ी स्पोर्टी सा दिखने वाला इस बाइक का मडगार्ड नजर आएगा जो बॉडी कलर के साथ पेंट नहीं किया गया है और इसका जो क्वालिटी है काफ़ी अच्छा रखा गया है। और आप देख रहे हैं इस बाइक में आपको ऑरेंज कलर का 17 इंच का अलॉय मिलता है, जिसके साथ इसके फ्रंट पे ध्यान देंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको 100 बाई 80 सेक्शन का ट्यूबलेस टायर मिल रहा है और इसी के साथ इसके फ्रंट में 282 mm का आपको डिस्क ब्रेक मिल जाता है सिंगल चैनल एबीएस के साथ। और अब बाइक के कंसोल की तरफ चलते हैं। आप सभी जानते हैं कि इस बाइक में आपको फुल डिजिटल कंसोल के साथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलता है, जिसमें आप कॉल अलर्ट, एसएमएस अलर्ट और फोन बैटरी लेवल देख पाते हैं। कहाँ पर यह भी दिखा देता हूँ। आप डिस्प्ले के इस तरफ में ध्यान दीजिएगा, टाइम के ठीक नीचे में मैं की को बंद करके ऑन करता हूँ, आप देखिए आपको नजर आएगा, आपने देखा। और उसी के ठीक ऊपर आप देख रहे हैं यहाँ पर टाइम है, यहाँ पर आप आरपीएम देख पाते हैं। राइट साइड में यहाँ पर फ्यूल गेज है, काफ़ी बड़े से फॉन्ट में किलोमीटर पर आवर, ऑडोमीटर देख पाएंगे। और अगर मैं सिलेक्ट बटन को प्रेस करता हूँ तो आप यहीं पर trip one, trip two, trip F, litre पर हंड्रेड किलोमीटर, उसके बाद एवरेज लीटर पर हंड्रेड किलोमीटर, एवरेज और ट्रैक्शन कंट्रोल इस बाइक में आपको मिलता है, ये भी इसमें शो कर रहा है। आप चाहो तो इसे रीसेट बटन को लॉन्ग प्रेस अगर आप करोगे तो आप देखेंगे यहाँ से आप ट्रैक्शन कंट्रोल को ऑफ भी कर सकते हैं और ऑन करने के लिए इसे ही मुझे लॉन्ग प्रेस करना होगा और ये फिर से ऑन हो जाएगा, जैसा कि आपने देखा। इसके बाद इस डिस्प्ले में यहाँ पर कुछ इंडिकेटर्स दिए गए हैं, जैसे कि सबसे ऊपर में टर्न सिग्नल इंडिकेटर है, हाई बीम इंडिकेटर है, एबीएस इंडिकेटर है और इस तरफ में न्यूट्रल इंडिकेटर, ट्रैक्शन कंट्रोल का इंडिकेटर और माल फंक्शन इंडिकेटर आप देख पाते हैं। राइट साइड के हैंडल बार में आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको सेल्फ के साथ इंजन किल स्विच मिलता है। चलिए एक बार बाइक स्टार्ट करके देखते हैं। और अब इसे बंद कर देते हैं और लेफ्ट साइड के हैंडल बार पे आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको high beam, low beam switch और इसी में आपको पास स्विच भी मिल जाता है, टर्न सिग्नल इंडिकेटर स्विच और हॉर्न मिलता है। और इस बाइक के दोस्तों फ्यूल टैंक पे ध्यान देंगे तो आप देखेंगे इस बाइक का फ्यूल टैंक आपको काफ़ी मस्कुलर सा मिल रहा है। और बताना चाहूँगा बाइक में आपको 13 लीटर कैपेसिटी मिल जाता है इस फ्यूल टैंक में।
टैंक के सामने की तरफ देखेंगे यहाँ पर एक क्रोम एलिमेंट का यूज़ किया गया है, जिसे देखने में काफ़ी प्रीमियम सा नज़र आता है। साथ ही साइड से आप देखेंगे तो यहाँ पर ग्राफिक है, ग्राफिक के नीचे की तरफ में वर्जन 4 लिखा गया है। FZS 3D लोगो में आपको लगा हुआ मिलता है, ब्लैक फिनिश में प्लास्टिक मटेरियल का। टैंक के ऊपर आप देख रहे हैं यहाँ पर E20 का स्टिकर है और इसका जो टैंक कैप है आप देख रहे हैं आपको क्रोम फिनिश में मिलता है। और ये नॉर्मल सा की है, इसमें अभी तक वेब की नहीं दिया गया है। और आप कुछ इस तरह से इस कैप को ओपन कर सकते हैं। और बताना चाहूँगा कि ऊपर वाला जो प्लास्टिक मटेरियल है इसका दोस्तों जो क्वालिटी है काफ़ी अच्छा रखा गया है। और साथ ही आप देख रहे हैं इसमें प्लास्टिक मटेरियल में जो गैप वगैरह है आपको बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा, इसके फिटिंग बहुत ही अच्छा रखा गया है। ऊपर से ये भले ही प्लास्टिक मटेरियल का फ्यूल टैंक है, मगर अंदर की तरफ देखेंगे तो आप देखेंगे ये जो दोस्तों अंदर की तरफ में जो पार्ट है, अंदर में टैंक, ये दोस्तों मेटल का है, आपने सुना। और इस कैप को आप कुछ इस तरह से प्रेस करके लॉक कर सकते हैं। और इस बाइक का दोस्तों जो ग्रैबर है आपको काफ़ी मजबूत मिलता है, क्योंकि ये कास्ट आयरन मटेरियल का बना है। साथ ही सीट पे ध्यान देंगे तो आप देखेंगे इसमें आपको काफ़ी प्रीमियम सा स्टेप अप सीट मिलता है। और जो राइडर वाला साइड का जो सीट है दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये बहुत ही वाइड है और इसमें जो फॉर्म यूज़ किया गया है ये भी काफ़ी सॉफ्ट है। तो आप सिटी में राइड कीजिए या फिर इस बाइक को लेके लॉन्ग राइड पे हाईवे पे जाइए, दोनों टाइम आपको इस बाइक का सीट बहुत ही कंफर्टेबल महसूस होगा। और बताना चाहूँगा दोस्तों कि इस बाइक का सीट हाइट सिर्फ 790 mm रखा गया है। तो आपका हाइट अगर 5 फीट 2 इंच भी होगा तो आप इस बाइक को दोस्तों लेने के बाद बहुत ही आराम से राइड कर पाएंगे। बाइक के टेल लैम्प की तरफ चले तो आप देखेंगे इस बाइक में आपको काफ़ी स्लीक सा एलईडी टेल लैम्प मिलता है। टर्न सिग्नल लैम्प में आपको एलईडी मिल रहा है, ये बिल्कुल भी फ्लेक्सिबल नहीं है। रियर में भी आप जैसा कि देख रहे हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं नंबर प्लेट लगेगा, नंबर प्लेट के ठीक ऊपर एक रिफ्लेक्टर है, रिफ्लेक्टर के ऊपर एक लाइट लगा हुआ है जो नंबर प्लेट के ऊपर फोकस करेगा लाइट। और साइड से देखने में ये मडगार्ड आपको कुछ इस तरह का नजर आएगा। और साइड में आप देख रहे हैं एक रिफ्लेक्टर भी लगा है। और रियर टायर के पीछे की तरफ में आप देख रहे हैं काफ़ी बड़ा सा टायर हगर लगा है। और रियर में भी आपको 17 इंच के व्हील में मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर आपको 140 बाई 60 सेक्शन का रेडियल टायर मिल जा रहा है। और आप देख रहे हैं रियर में आपको एक थोड़ा छोटा ही सही सही एक साड़ी गार्ड लगा हुआ मिल जाता है। और इस बाइक में दोस्तों आप जो लेडीज़ फुटरेस्ट है एसेसरीज में लगवा सकते हैं। साथ ही पिलियन वाला फुटरेस्ट आप देख रहे हैं आपको कुछ इस तरह का मिलता है। ये कास्ट आयरन मटेरियल का बना है और इसमें ग्रिप रबड़ का नहीं दिया गया है, फिर भी इसकी क्वालिटी मैं देख रहा हूँ काफ़ी अच्छा है। और राइडर वाले की तरफ चलते हैं तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको राइडर वाला फुटरेस्ट कुछ इस तरह का मिल रहा है। और आप देखिए इसमें रबड़ मटेरियल का ग्रिप दिया गया है। इससे क्या होता है कि राइड करते समय राइडर को काफ़ी अच्छा ग्रिप मिल पाता है। यही चीज़ अगर पिलियन वाले में भी दे दें तो लॉन्ग राइड पे जाते समय पिलियन को भी काफ़ी अच्छा ग्रिप महसूस होगा। और जो गियर लीवर है आप देख रहे हैं आपको कुछ इस तरह का मिलता है।
और बाइक में आप सभी जानते हैं कि आपको साइड स्टैंड इंजन का टब स्विच मिल जाता है। और चेन कवर की तरफ ध्यान देंगे तो आप देखेंगे इस बाइक में आपको हाफ अपर चेन कवर मिलता है। और टायर के अंदर की तरफ में आप देख रहे हैं अलग से एक प्लास्टिक मटेरियल का मडगार्ड भी लगा हुआ मिल जाता है। और सस्पेंशन आप सभी जान रहे हैं कि इस बाइक के रियर में आपको मोनोशॉक ऑब्जर्वर मिलता है, जिसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हैं। और बाइक के रियर ब्रेक की तरफ ध्यान देंगे तो आप देखेंगे दोस्तों इस बाइक में आपको रियर में 220 mm का डिस्क ब्रेक मिलता है। और बाइक का एग्जॉस्ट जैसा कि आप देख रहे हैं आपको इसमें काफ़ी कॉम्पैक्ट सा, काफ़ी स्पोर्टी सा दिखने वाला एग्जॉस्ट मिलता है। और आपको दिखाना चाहूँगा इस एग्जॉस्ट के ऊपर आप देख रहे हैं टू पीस में आपको मफलर कवर लगा हुआ मिल जा रहा है और ये दोनों ही प्लास्टिक मटेरियल का है। और आप देख रहे हैं इसका जो ब्रेक पैडल है आपको कुछ इस तरह का मिलता है। और इंजन के सामने आप देख रहे हैं इसमें आपको इंजन कॉल भी लगा हुआ मिल जाता है। और बाइक के इंजन की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि इस बाइक में आपको 149 सीसी का four stroke two valve single cylinder air cooled engine मिलता है, जिसमें आपको मैक्सिमम पावर 12.4 पीएस का पावर और मैक्सिमम टॉर्क 13.3 एनएम का टॉर्क मिलता है। ट्रांसमिशन में 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ फ्यूल सप्लाई सिस्टम में फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम। और स्टार्टिंग में आप सभी जानते हैं कि आपको इस बाइक में किक स्टार्ट नहीं मिलता, इसमें आपको सिर्फ सेल्फ स्टार्ट मिल जाता है। और बाइक में दोस्तों आपको 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। और इस बाइक का कर्व वेट सिर्फ 134 kg है, जो अपने 155 सीसी सेगमेंट में इस बाइक का वेट काफ़ी कम है। और इसी वजह से जब आप इस बाइक को लेकर सिंगल राइड में इको स्पीड में सिटी में राइड करते हैं तो बाइक में आपको बहुत ही अच्छा माइलेज मिल जाता है। और मेरा मानना है कि आपको इस बाइक में बहुत ही आराम से 45, 50 या 55 तक का माइलेज भी मिल सकता है, डिपेंड करता है कि आप इस बाइक को किस तरह राइड करते हैं। और आपको बताना चाहूँगा कि इससे पहले मैं FZS version 3 का एक डबल राइड में City Mileage Test कर चुका हूँ। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही वर्जन 3 का ही मैंने 80 किलोमीटर पर आवर के स्पीड में भी एक माइलेज टेस्ट किया है। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो इसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वर्जन 4 का मैंने काफ़ी टाइम पहले एक City Mileage Test किया था, ये भी एक वीडियो है। और बताना चाहूँगा कि इस तरह के मैं बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ इस बाइक के बारे में माइलेज टेस्ट करके। और बताना चाहूँगा कि जब भी मैंने इस बाइक को माइलेज टेस्ट किया है सिंगल राइड में या फिर डबल राइड में, हमेशा मुझे इस बाइक में बहुत ही अच्छा माइलेज मिला है। तो आप सबसे बोलना चाहूँगा कि अगर आप अपने सिंगल यूज़ के लिए या फिर अपने फैमिली के साथ यूज़ करना चाहते हैं कभी कभी, तो आप इस बाइक को जरूर ले सकते हैं। और अगर आप Jamshedpur इसके आसपास से हैं और इस बाइक का टेस्ट राइड या फिर इसे परचेस करना चाहते हैं एक अच्छा ऑफर में, तो आप आ जाइए BHALOTIA MOTORS Yamaha blue sky showroom में। शोरूम का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। साथ ही मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करके शेयर करें और चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल में कर दीजिएगा ताकि इसी तरह के और नए वीडियो आप तक पहुंच सके। और बाइक के बारे में दोस्तों कोई और जानकारी चाहिए होगी तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर भी पूछ सकते हैं।